हो रहा है। हमने जो हमारे चौबीस हजार युवा साथी थे जिनका रिजल्ट रोक दिया गया, वो कांग्रेस के भर्ती रोको गए जो हुड्डा साहब के द्वारा प्रायोजित है। चौबीस हजार युवाओं की भर्ती को वो रोक दिया गया और हमने ये संकल्प लिया है कि हम इन चौबीस हजार युवाओं को पहले ज्वाइनिंग लेटर देंगे और बाद में हम शपथ लेंगे, क्योंकि हमारी जो पार्टी, हमारी सरकार है, युवाओं के साथ हम मजबूती से खड़े हैं, उनके साथ कोई समझौता हम नहीं करते हैं। हमने जो वायदे किए थे उन वायदों को पूरा करना हमारी सरकार का प्रथम दायित्व है। कांग्रेस अपने झूठे वादों और उन वादों के वजन में ही उसकी दलदल में फंस जाती है। यह बात आज आप नोट कर लीजिए, जनता त्रस्त है कांग्रेस के इन शेख चिल्ली बातों से और झूठे वादों से। हिमाचल से, तेलंगाना से, कर्नाटक से कांग्रेस की सरकार से लोग उब चुके हैं। हरियाणा की जनता सच और सही के साथ है और भाजपा जो कहती है उसको पूरा करती है। कांग्रेस ने जिस प्रकार के वायदे किए हैं, कांग्रेस ने कहा कि खटाखट और टकाटक की जो कांग्रेस की जुगलबंदी है, भारतीय जनता पार्टी उसमें विश्वास नहीं करती है। मैं आप, आज आप लोगों को इस बात के लिए बताना चाहूंगा कि आठ तारीख को जब रिजल्ट आने के बाद आप मैनिफेस्टो को अपने पास रख लेना और टिक लगाते जाना कि जो वायदे पूरे हो जाएंगे, मैं फिर आपसे इसके बाद मिलूंगा कि हमारी सरकार कितनी गति से अपने वायदों के ऊपर पूरा कर।
उसी तरीके से हम 2 लाख युवाओं को बिना खर्चे के और बिना पर्ची के बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से गरीब का गांव का बेटा रोजगार लग सके, सरकारी नौकरी देने का काम 2 लाख लोगों को देंगे, इसकी हम व्यवस्था करेंगे। उसी तरीके से हम 5 लाख युवाओं को अन्य रोजगार के साधन मुहैया कराएंगे और उसके लिए नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम के तहत मासिक रूप से मंथली उनको स्टाइपेंड उपलब्ध कराएंगे और उनको हम 5 लाख युवाओं को हम रोजगार के अवसर पैदा करेंगे। हम शहरी और ग्रामीण।